एक्स एंपायर को लेकर के मेरे पास एकी कोश्चन सबसे ज़्यादा था कि हमने एनेफटी मिंट कर लिया है लेकिन चेक कैसे करें कि हमारा एनेफटी मिंट हुआ है या नहीं हुआ है तो इसके बारे में इस वीडियो में पूरी डेटील विस्तार से हम आपको प्रोवाइट करेंगे इस समय की बात करें तो जो इसका फ्लूर प्राइज है वो अपडाउन आप सभी को देखने को मिल सकता है तो जो प्राइज आपको सही लगता है उस जाप से आप डिसाइड कर के प्राइज यहां पर सेलेक्ट कर सकते हैं लेकिन आपके पास होना चाहिए एनेफटी तो सबसे पहले आपको चेक करना है क्योंकि चेक करने का जो समय बगरा दिया गया है यानि आपके वालेट में जो एनेफटी आएगा उसका जो समय दिया गया है वो समय आपर 24-48 ने आपको प्रोइट की है कैसे आप X Empire का जो NFT है आप सभी को मिला है उसको आप मिंट कर सकते हैं कुछ लोगों का ये भी questions था कि ये जो NFT है हमको नहीं मिला है हमारा यहां पे जो PPH है वो 100 billion है किसी का यहां पे 50 billion है 10 billion है फिर भी नहीं मिला है तो क्या हमें coin भी यहां पे नही हो जाएंगे टेलिग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप सभी को इसका यहां पर टूटल वॉल्यूम जनरेट हुआ है इसका यानि X Empire NFT का टूटल वॉल्यूम जो जनरेट हुआ है वो 1.5 के टॉन यहां पर जनरेट हुआ है यानि 1500 टॉन यहां पर सिक्स मल्टिप्लाई यहां पर आपको सीधा सीधा कर देना है किससे यानि लगवक 6 डॉलर की संतिंग यहां पर टॉन चल रहा है उसके बाद में यहां पर आइटम की बात करें तो यहां पर आइटम होते हैं यानि NFT बगएरा तो यहां पर 12,000 यहां पर आइटम बगएरा और यहां पर website बगएरा की इनकी detail यहां पर दी गई है जैसे not coin में हम लोगों को देखने को मिलती थी करने के बाद आप सभी के सामने इस तरीके का यहां पर इंटरफेस साज आएगा कि यहां पर समय बगएरा दिया जाता है यह आप देखें बाउचर age progress 5 ठीक है जो भी बाउचर आपने की होंगे उनका number आपको दिया होगा यहां पर और नीचे आप यहां पर देखेंगे it's भालेट को आपने इस से connect करके रखा है और जिस भालेट से आपने transaction किये हैं जो wallet आपने connect करके रखा होगा उसी wallet से आपको mint करना है तो उसी wallet में आपो चेक कर सकते हैं कि आपका NFT आया है या नहीं आया है अगर आप telegram wallet की बात करें तो वह facility देता है लेकिन tonekeeper की बात करें व तो यहां पे जिससे आपने transaction किया था बोबाला wallet open करना है और यहां पे आपको ton पे click कर देना है ton पे जैसे ही आप click करें यह आप history पे भी click कर सकते हैं लेकिन मैं ton के through आपको बता रहा हूँ ton पे आपको click करना है टॉन पे जैसे ही आप click करेंगे यहाँ पे इस तरीके का interface आपके सामने आज आएगा यहाँ पे simple आपको क्या करना है यह देखिए यहाँ पे 3 dots मिल रहे हैं यही 3 dots पे आपको click करना है आपका जो भी price बगरा होता है amount होता है वो आपके wallet में आपके so करता है तो आप यहाँ पे 3 dots पे click करेंगे click करने के बाद यहाँ पे देखिए आपके सामने लगकर क्या आएगा view detail view detail का एक options आपके सामने आज आएगा यहाँ पे देखिए और यह एक चीज और बताना चाहूंगा अब बहुत सारी लोगों का questions है कि क्या हम लोगों को यहाँ पे जो transaction fees है उसके लिए केतना रखना चाहिए तो इनके साब से अगर माने तो यहाँ पे लगवग एक से deal tone आपको wallet में रखना है तब आपका यह सारा कुछ यहाँ पे हो जाएगा पर NFT की यहाँ पे कीमत रखी गई है यानि जब आप mint करते हैं उसकी भी fees रखी गई है पिछली वीडियो में मैंने इसकी बारे में detail provide आपको की थी तो यहाँ पे जैसे ही आप view detail पे click करेंगे click करने के बाद में इस तरीके से आपको browser में यहाँ पे ले जाया जाएगा यहा आप देख सकते हैं तो यहाँ पे आपको simple कुछ नहीं करना है यह जो आपको आल वाला options यहाँ पे देखने को मिल रहा है इसी options पे आपको click करना है आल वाले options पे जैसे ही आप यहाँ पे click करेंगे आपके wallet में जो भी यहाँ पे NFT बगएरा होंगे वो आपके सामने आना सु हो जाएंगे जैसे यहाँ पे आप देखें यह मेरे wallet में आपके ton, not, dog के NFT पड़े हुए हैं और मैं एक चीज़ और बोलना चाहूंगा यह सारे की सारे ज़्यादा तरह NFT आप देखेंगे scam है यानि जो आपके wallet में automatic आ जाते हैं वो यहाँ पे NFT scam है वो आपके wallet को हो सकता है कर सकते हैं तो आपको उन NFTs पे जादा click वगएरा यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है ठीक है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे थोड़ा सा नीचे scroll करेंगे जैसे ही हम थोड़ा सा नीचे scroll करते हैं यह आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे wallet में जो जो item पड़े हुए हैं जैसे यहाँ पे देखी यह भी मेरे साफ से scam है दिखी इतने नोट यहाँ पर बाउचर बगएरा देखा रहा है उसके बाद नीचे आप आएंगे hamister के आप देखेंगे यह दोनों के दोनों थो इन पर पहले ही यहाँ पे scam बगएरा लिखी दिया गया है website की तरब से ही कि यह scam है तो आपको अब पता चले जाएगा यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे आल वाले उप्संस पी जो आपके NFT वाले हैं तो यहीं पे आपके सू करेगा किसकी जो आपके यहाँ पे X Empire के NFT होंगी और जैसे ही सू करना शुरू करता है तो आपके wallet में आपके NFT आ चुके हैं आप यह सारे लोगों का मेरे पास एक ही questions आया कि हमें यहाँ पे NFT mint का options क्यों नहीं मिला क्या हमारा यहाँ पे criteria नहीं था जबकि हमारा जो PPH है वो हमारा यहाँ पे 10 billion 20 billion है फिर भी हमें NFT mint का यहाँ पे update नहीं मिला तो दीखिए मैं आपको बताना चाहूंगा इनकी जो भी terms conditions है वो यहाँ पैसा में सूची के NFT नहीं मिला है तो year drop भी नहीं मिलेगा year drop सभी को मिलेगा लेकिन यहाँ पे अगर NFT की बात करें तो NFT का criteria आपे नहीं दिया गया है इस चीज को मैं पहले ही यहाँ पे clear कर देता हूं क्या इसकी कोई trick है जिससे हम NFT बगयरा का जो options है वो हमारे account में आजा है तो दिखें मेरे पास ऐसी कोई भी आपे trick नहीं है कि जिससे आपे आपके account में आपे NFT का options enable कर दिया जाए जिससे आप NFT आप यहाँ कर सकें और जो भी आपे options provide किये गए है वो default provide किये गए है हाँ यह जरूर है कि इनकी तरफ से group में अगर आप check करेंगे तो उसमें यह जरूर का गया है कि जो भी आपका अभी NFT के options दिये गए है इन NFT के options को हम और ज़्यादा increase करेंगे यानि हो सकता है कि कुस गंटे में और भी users को यह options आपे देखने को मिलें जिनके through NFT बगारा mint कर सकें अगर आप चाहें तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें पूरा अग करें आपको देखने को मिल जाएगी जो इनकी है वो काफी ज़्यादा है और यह वाला अगर आप रीड करेंगे यह वाली यहां पर दी गई है तो इसमें कहा गया है कि इसका प्राइज अभी हम बिल्कुल भी नहीं बता सकते कि को इनका प्राइज क्या होगा आंगे जाकर इनके आपको एक NFT का अभी दिया जा रहा है तो उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना इसका प्राइज हो सकता है ठीक है आंगे जाकर करके यह जो एमाउंट है 69 के वाला यह और ज्यादा इंकरीज किया जाएगा ठीक है हो सकता है कि यहां पर 80 कर दिया जाए या यह कर सकते हैं कि फॉर वाचिंग